नफे सिंह राठी हत्याकांड में आरोपियों से लगातार पूछताछ हो रही है। पुलिस ने आरोपियों को नोटिस जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया है। Congress नेता विजेंद्र राठी और संदीप राठी थाने पहुंचे। पूर्व विधायक नरेश कौशिक, वाइस चेयरमैन राजपाल को भी बुलाया गया है, बुलावा भेजा गया है, नोटिस भेजा है पुलिस ने। इन तमाम लोगों पर नामजद मुकदमा दर्ज किया गया, नाम इनका लिया गया परिवार द्वारा। नफे सिंह राठी के बेटे ने साफ तौर पर जिन लोगों का नाम लिया, जिन लोगों की तरफ इशारा किया, उनको बुलाया जा रहा है, उनसे पूछताछ की जा रही है। Congress नेता विजेंद्र राठी और संदीप राठी का नाम इसमें है। पूर्व विधायक नरेश कौशिक और वाइस चेयरमैन राजपाल का नाम इसमें शामिल था। नफे सिंह राठी हत्याकांड से अभी भी पर्दा उठना बाकी है। नफे सिंह राठी को क्यों और कैसे, किसने मौत के घाट उतारा, ये सब पुलिस जांच के बाद खुलासा कर पाएगी, लेकिन अभी भी पुलिस के हाथ इस हत्याकांड में खाली नजर आ रहे हैं। नफे सिंह राठी हत्याकांड के आरोपियों से पूछताछ हो रही है। पुलिस ने आरोपियों को नोटिस जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया है। Congress नेता विजेंद्र राठी और संदीप राठी पहुंचे थाने। पूर्व विधायक नरेश कौशिक और वाइस चेयरमैन राजपाल को भी बुलाया गया। पुलिस ने आरोपियों को नोटिस जारी कर पूछताछ के लिए बुलाया है। Congress नेता विजेंद्र राठी और संदीप राठी पहुंचे थाने। योगेंद्र सैनी जुड़ रहे हैं हमारे साथ, हमारे सहयोगी। योगेंद्र, नफे सिंह राठी हत्याकांड में पूछताछ का दौर शुरू हो चुका है, क्या कुछ अपडेट?
जी बिल्कुल, जिस तरह से कल पुलिस प्रशासन ने जो नामजद आरोपी हैं एफ I R में, उसमें से चार लोगों को नोटिस जारी करके पूछताछ के लिए आज लाइन पर थाने में बुलाया था। उसमें से कांग्रेसी नेता संदीप राठी और विजेंद्र राठी इस दौरान लाइन पर थाने में हैं और उनसे पूछताछ की जा रही है। साथ ही BJP नेता राजपाल शर्मा और पूर्व विधायक नरेश कौशिक को भी पुलिस प्रशासन की तरफ से फोन किया गया है और कुछ ही समय बाद उनसे भी पूछताछ की जाएगी।
जी
और इस पूरे मामले में जो जो कल जो धमकी राठी परिवार को मिली थी, उसमें जो आरोपी है उसको भी पुलिस ने ट्रेस कर लिया है और आज उसे राजस्थान से जो गिरफ्तार किया गया और उसे बहादुरगढ़ जो है वो लाया जाएगा, जिसके बाद पुलिस अधीक्षक जो है वो प्रेस वार्ता के माध्यम से मीडिया को जानकारी देंगे और पूरे मामले का खुलासा।
योगेंद्र, क्या इसके पीछे की वजह साफ हो पाई है कि जो परिवार को धमकी देने वाला शख्स है वो कौन है, वो किससे उसका रिश्ता ताल्लुक है और क्यों उसने धमकी दी, इस बारे में कोई जानकारी?
जी, हालांकि जो आधिकारिक रूप से भी कोई जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन फिलहाल अभी तक जो आरोपी पकड़ा गया है वो राजस्थान के बाड़मेर से बताया जा रहा है कि उसको गिरफ्तार किया गया है। हालांकि उसका कोई अभी तक किसी भी गैंग से संबंध अभी तक सामने नहीं आया है।
जी
इसका खुलासा प्रेस वार्ता के बाद ही चल पाएगा और पुलिस इस मामले को मीडिया के सामने लाएगी, उसी के बाद कुछ कह पाना जो है वो सामने उचित होगा।
योगेंद्र, इन सब के अलावा क्या पुलिस के पास कोई दूसरा एंगल भी है? एक तरफ तो वो लोग हैं जिस पर परिवार ने शक जाहिर किया है, परिवार ने जिन लोगों का नाम लिया है, और दूसरा वो जो फोन करके धमका रहा है। इसके अलावा भी कोई और जांच पड़ताल पुलिस की तरफ से की जा रही हो अलग एंगल से?
जी, जहां तक बात है कि जहां जी जिस तरह से सोशल मीडिया पर गत दिनों जो कपिल सांगवान के द्वारा एक पोस्ट का जिक्र किया गया था, उसकी भी जांच के लिए, उस पोस्ट की जांच के लिए भी पुलिस प्रशासन ने मेटा को एक पत्र लिखा है, जिसके बाद सत्यता सामने आएगी। इसके इसके अलावा जो दूसरे एंगल्स हैं कि किसी गैंगस्टर से संबंध होने की जहां तक बात है या गैंगवार की कोई इस तरह की कोई बात है, वो अभी तक कोई खुल के सामने नहीं आई है। हालांकि जो परिजनों का साफ तौर पर यही अभी तक यही कहना है कि जो ये एफ I R में दस नामजद लोग करवाए गए हैं, इन्हीं पर उन्हें अभी पूरी तरीके से शक है, क्योंकि उनको ये भी कहना है कि किसी गैंगस्टर के साथ उन्हें कोई संबंध या कोई भी संपर्क आज तक नहीं रहा है। तो सिरे से परिजन हालांकि इस पूरे मामले को नकार रहे हैं। वहीं पुलिस जो है वो जो गैंगस्टर गैंगस्टर्स द्वारा जो पोस्ट की गई है वो उसको, और जो आज राजस्थान से गिरफ्तार किया आरोपी है जो कल इनको धमकी भरे फोन कर रहा था, उसको सबको लेकर के जांच कर रही है और जल्दी इसका खुलासा करने की बात भी पुलिस प्रशासन द्वारा की गई है।
नजर बनाए रखिएगा योगेंद्र, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। तो नफे सिंह राठी हत्याकांड से पर्दा उठना भी बाकी है।